जवाब में भी ये बात कहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत अच्छा। श्री दानिश अली जी।
धन्यवाद सभापति महोदय कि आपने मुझे एक private member bill welfare measures for Anganwadi workers and Anganwadi helpers पर बोलने का अवसर प्रदान किया। हमारे देश में जो आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं, लगभग तेरह लाख इक्यानवे हजार चार सौ बारह आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं जो अभी पिछले नौ दिसंबर को माननीय मंत्री जी ने जवाब दिया है एक सवाल का, और उसमें करीब 25 प्रतिशत आंगनवाड़ी सेंटर्स जो हैं वो प्राइवेट बिल्डिंग्स में चल रहे हैं। सरकार ने माना है, माननीय मंत्री जी ने माना है खुद कि करीब तेरह लाख, करीब तीन लाख साठ हजार आंगनवाड़ी सेंटर्स में प्रॉपर टॉयलेट सैनिटेशन की व्यवस्था नहीं है। उसका उन्होंने एक कारण भी, रीजन भी दिया कि आंगनवाड़ी सेंटर में टॉयलेट बनाने के लिए श्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने 2017-18 में केवल बारह हजार रुपए का प्रावधान किया था, जो कि नाकाफी था। अभी उसको बढ़ा करके लगभग छत्तीस हजार रुपया कर दिया गया है। तो अब उम्मीद की जाती है कि आगे जो टॉयलेट्स बनेंगे, जो सैनिटेशन का वो, वो अच्छे तरीके से वहां सफाई सुथराई का इंतजाम हो सकता है। सभापति महोदय, कहने को बहुत आसान है कि आंगनवाड़ी वर्कर गांव-गांव में रहती हैं, लेकिन उनका काम जो है मैं समझता हूं कि बहुत ही महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट काम होता है। और जैसे माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि आपदा में अवसर तलाशना, तो जब कोरोना के दौरान आपदा आई तब ये इस देश की जनता, इस देश की पॉलिटिकल क्लास, इस देश के ब्यूरोक्रेटिक क्लास को अंदाजा हुआ कि जो गांव देहात में जो स्वास्थ्य व्यवस्थाएं हैं, स्वास्थ्य की व्यवस्थाएं हैं, वो कितनी चरमराई हुई हैं। जो गांव देहात में जो आंगनवाड़ी वर्कर हैं, जिसको आशा वर्कर के नाम से हम जानते हैं, उन्होंने दे, उन्होंने देश दे, उन्होंने आंगनवाड़ी वर्कर्स में और ये आशा वर्कर्स और डॉक्टर्स, इन्होंने जो है देश में कोरोना से लड़ने के लिए फ्रंटलाइन वर्कर्स के तहत काम किया, चाहे सैनिटेशन वर्कर्स हों, मैं कहने का तात्पर्य मेरा यह है कि हम इसको जो आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं, जो आंगनवाड़ी सेंटर्स हैं, ये देश की आम जनता के लिए, देहात में रहने वाले लोगों के लिए एक तरीके से अस्पताल का, स्कूल का, उनके पालन पोषण का बेसिकली ये गाइड है, ये सेकंड मदर, ये पेरेंट्स हो, के रूप में काम करती हैं जो हमारी आंगनवाड़ी वर्कर्स होती हैं और उनके हेल्पर्स होती हैं। लेकिन जो डेटा यहाँ उपलब्ध है, मैं वो बातें रिपीट करना नहीं चाहता जो कई माननीय सांसदों ने मेरे से पहले यहाँ पर बोला है। अभी प्रेमचंद्रन जी कह रहे थे कि केरला के अंदर बारह हजार रुपया मानदेय दिया जाता है आंगनवाड़ी वर्कर को। उन्होंने एक सुझाव भी रखा कि इतना देश में अनएम्प्लॉयमेंट है, खासतौर से पढ़े लिखों में, कि अब एक सिस्टम बनाया जाए कि भारत सरकार जो है एक गाइडलाइन तय कर दे कि आंगनवाड़ी वर्कर का की नियुक्ति जो हो उसकी एक मिनिमम क्वालिफिकेशन हो जानी चाहिए। लेकिन मैं जहाँ से आता हूँ, जो मेरा क्षेत्र है अमरोहा Loksabha क्षेत्र, उत्तर प्रदेश से हम आते हैं। माननीय मंत्री जी भी उत्तर प्रदेश से Loksabha में इलेक्ट हुई हुई हैं, अमेठी से हैं। मैं जी जी उत्तर प्रदेश में ही है, अमेठी नहीं, मंत्री जी ने कहा कॉन्स्टिट्यूएंसी बताओ, इसलिए मैंने नाम रिपीट किया। मान्य मैं अभी जो है प्रेमचंद्रन जी ने कहा कि बारह हजार में, लेकिन उत्तर प्रदेश की आंगनवाड़ी वर्कर्स की बहुत दयनीय स्थिति है मैडम, देखा नहीं जा सकता हम लोगों से। और ये हमारा सौभाग्य है कि आज women and child development welfare minister UP से आ, आ रही आती हैं। उत्तर प्रदेश में भी इन्हीं की पार्टी की सरकार भी है। तो मैं चाहूँगा कि आंगनवाड़ी वर्कर्स का जो मानदेय है वो चार हजार रुपये, साढ़े चार हजार रुपये जो केंद्र सरकार है वो देती है, वहाँ उत्तर प्रदेश के अंदर आंगनवाड़ी वर्कर्स की बहुत ही दयनीय स्थिति है। उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में चार हजार, केरला जैसे राज्य में बारह हजार, ये तो अन्याय है। मैं उत्तर प्रदेश की आंगनवाड़ी वर्कर्स के लिए आपसे हाथ जोड़ करके प्रार्थना करता हूँ कि उनके मानदेय को बढ़ाया जाए और उनको गवर्नमेंट जो केंद्र सरकार के जो फोर्थ ग्रेड के एम्प्लॉइज होते हैं वो सारी फैसिलिटीज उनको दी जानी चाहिए। मैं इन्हीं शब्दों के साथ, इसी उम्मीद के साथ कि माननीय मंत्री जी इस पर जो है कुछ रोशनी डालेंगी जब अपना जवाब देंगे।
श्री
बहुत बहुत धन्यवाद।
श्री अधीर।